नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि मैं कुछ वीडियोस से आपको बता रहा हूं कि कुंडली देखते वक्त हमें क्या-क्या पॉइंट्स देखने चाहिए, कैसे उन कुंडली को देखते हैं, और कुंडली देखते वक्त जातक भी कई बार कुछ प्रश्न पूछता है तो उस प्रश्नों के उत्तर हम लोगों को किस तरीके से देने हैं, ये भी बहुत डिपेंड करता है कि कैसा है गोचर, अष्टक वर्ग का कैसा हिसाब है, वो सब चीज देख के हम लोगों को बताना। अब आज भी हम लोग वही सिलसिला जारी रखेंगे। नॉर्मली लोग जो जातक प्रश्न पूछता है उसी प्रश्नों का उत्तर देने की कोशिश हम करेंगे। अब जातक आपके पास आता है और आके पूछता है कि साहब अंतरदशा मेरी दो या तीन साल की है, तो उसका फल कब कब मिले। तीन साल की अंतरदशा है मान लिया, अब तीन साल तक लगातार तो फल मिलता नहीं रहेगा, कुछ कुछ समय पे फल मिलेगा, कम मिलेगा। तो एक इसमें यह कि जब भी सूर्य अंतरदशानाथ की राशि में जाएगा तब फल मिलेगा। जब भी गोचर का सूर्य अंतरदशानाथ की राशि में जाएगा तो आपको फल मिलेगा। जैसे उदाहरण आप ले लेते हैं, माना मंगल की दशा है। अब मंगल का फल आपको कब मिलेगा? जब मिलेगा जब सूर्य गोचर में, मंगल की कौन कौन सी राशि होती है? मंगल की राशि होती है मेष या वृश्चिक। तो जब भी गोचर में सूर्य मेष राशि में या वृश्चिक राशि में जाएगा तो आपको अंतरदशा का फल जरूर प्राप्त होगा। और मेष वृश्चिक राशि में जाना तो ये तो आप जानते ही हैं कि सूर्य एक राशि में तीस दिन का समय लेता है, तो सूर्य का गोचर इतना बड़ा गोचर तो है नहीं कि तीस दिन तक आप वेट नहीं कर सकते। तो जब भी वो आपकी स्वयं राशि में आएगा तो आपका वो आपको फल देगा। अगर वो दशा शुभ फल देने वाली है तो शुभ फल कब देगा? अब ये भी बात है, फल तो देगा जब जब वो आपकी राशि में आ जाएगा, सूर्य उस ग्रह की राशि में आ जाएगा जिस ग्रह की दशा। लेकिन शुभ फल कब देगा? शुभ फल जब देगा जब सूर्य या गुरु उस अंतरदशानाथ की उच्च राशि में आ। जैसे मंगल की उच्च राशि कौन? मंगल की उच्च राशि हम लोग जानते हैं मकर। अगर सूर्य या गुरु अंतरदशानाथ, मंगल की अंतरदशा है और उसकी उच्च राशि मकर है, तो सूर्य या गुरु अगर गोचर में मकर पे आ जाए, सूर्य या गुरु, तो मंगल के शुभ फल मिलने स्टार्ट हो जाए। और किसी कोई ग्रह आपको अशुभ फल देने वाला है तब उसके अशुभ फल कब मिलेंगे? अशुभ फल जब मिलेंगे जब सूर्य ग्रह उस ग्रह की नीच राशि में या उस ग्रह की शत्रु राशि में गोचर करेगा तो कष्ट फल। ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इस फार्मूले को आपको ध्यान रखें कि फल कब मिलते हैं, शुभ फल कब मिलते हैं, अशुभ फल कब मिलते हैं। अंतरदशा के फल जब ही मिलते हैं जब जिस ग्रह की अंतरदशा हो उस ग्रह की स्वयं की राशि में सूर्य गोचर में आता है। उसके शुभ फल कब मिलते हैं? वो जब मिलते हैं जब उसकी उच्च की राशि में सूर्य या गुरु गोचर में आते हैं। और उसके अशुभ फल कब मिलते हैं? जब मिलते हैं जब उसकी नीच की राशि में या शत्रु राशि में सूर्य गोचर में आता है। तो ये आपको ध्यान रखने वाली बात है। चौसठवां नवांश मैं यहाँ आपको नहीं बता रहा हूं क्योंकि इसको मैं डिटेल में ही एक वीडियो आपके सामने बनाऊंगा। चौसठवां नवांश की इंपॉर्टेंट है बहुत, तो आने वाली कुछ वीडियोस में मैं आपको चौसठवां नवांश की वीडियो भी बना के बताऊंगा कि चौसठवां नवांश क्या होता है या बाईसवां द्रेष्काण क्या होता है। धन भाव के रिजल्ट कब मिलेंगे या पराक्रम भाव के रिजल्ट कब मिलेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। जैसे धन भाव के रिजल्ट कब मिलेंगे? जब धन भाव दशा में एक्टिव हो, जो ग्रह है जिसकी दशा है वो धन भाव को देख रहा हो या धन भाव पे बैठा हो या धन भाव का स्वामी हो, तो धन भाव के रिजल्ट मिलेंगे। अब मान लिया तीसरे भाव वृश्चिक राशि है, यहाँ पे आठ नंबर राशि है, इस पे शुक्र बैठे, तो लग्नेश आपका लग्नेश कौन हुआ? बुध, क्योंकि लगन का स्वामी कौन होता है? बुध होता है। छह नंबर राशि है। जब भी गोशन, गोचर में इसके त्रिकोण में, यानी चार नंबर राशि, आठ नंबर राशि, बारह नंबर राशि, हम जानते हैं कि तीन त्रिकोण होते हैं, पहला पांचवा नवा, दूसरा छठा दसवां, तीस चार त्रिकोण होते हैं, और तीसरा सातवां ग्यारहवां, और चौथा आठवां बारह, ये हमारे चार त्रिकोण। तो इसका त्रिकोण कौन सा हुआ? एक दो तीन चार पांच, बारह नंबर। यहां से फिर लगाइए, पांच हो गया यहाँ पे, छह सात आठ चार, तो चार आठ बारह, ये त्रिकोण हुआ इसका आठ नंबर। तो जब भी इसके त्रिकोण में लग्नेश आएगा, जिस भाव की हम बात कर, तो उस भाव के फल मिले, या तो लग्नेश उसी भाव में आ जाए या किसी भाव के त्रिकोण में आ जाए तो उस भाव के फल मिल जाए। तो ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि मान लिया शुक्र की दशा है और शुक्र और लग्नेश जो है वो इसके गोचर में, इसके त्रिकोण में आ जाता है, तो इस भाव के फल हमें मिलना स्टार्ट हो जाए। फिर क्या देखते हैं, अच्छा कुंडली देखते वक्त भी हमें कुछ पॉइंट्स का ध्यान रखना चाहिए, कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जो आपको ध्यान रखना। सूर्य देखें, क्योंकि सूर्य आत्मविश्वास का कारक है, कैसा आत्मविश्वास है उसका, पीड़ित तो नहीं सूर्य, ये भी चेक कर लें। चंद्रमा देखें, चंद्रमा उसके मन का कारक है कि चंद्रमा कहीं पीड़ित तो नहीं, क्योंकि चंद्रमा अगर पीड़ित है तो हो सकता है उसे एंजाइटी हो, मेंटल स्ट्रेस हो, वो भी देख देना जरूरी है। मंगल ग्रह को भी देखें, मंगल छोटे भाई बहनों का कारक है कि भाई आपके रिलेशंस कैसे हैं उनसे, या आपके छोटे भाई बहन है या नहीं, वो डिपेंड करता है कि मंगल कुंडली में पीड़ित है आपकी या क्या है, तो वो भी चेक कर लेना आवश्यक होता है। दूसरी चीज ये पूछते हैं, कई बार पूछते हैं लोग साहब के मेरी जो अंतरदशा जा रही है, सपोज कीजिए मेरी अंतरदशा मंगल की जा रही है, तो मेरी जो अंतरदशा है मेरे लिए कैसी है ये तो मुझे मालूम चल रहा है, मेरी कुंडली में अच्छे भाव में नहीं है या बुरे भाव का स्वामी है तो अच्छी दशा नहीं है, बुरी जगह बैठा है, छह आठ बारह भाव में बैठा है तो दशा अच्छी नहीं है, वो तो सोच रहा है कि मेरी दशा अच्छी नहीं है। लेकिन हमको ये भी देखना है, वो पूछने लगे कि भाई मेरी मंगल की दशा चल रही है तो ये दशा पिता के लिए कैसी है। अब ये तो सवाल एक अजीब हुआ। तो मैंने आपको बताया था कि पिता के लिए कोई भी कुंडली देखनी हो तो सूर्य से नवम भाव को लगन बनाइए, माता के लिए कुंडली देखनी हो तो चंद्र से चतुर्थ भाव को लगन बनाइए और कुंडली बनाइए। सूर्य से नवम भाव को लगन बनाएंगे तो दूसरे भाव से सूर्य पिता का धन, तीसरे भाव से पिता का पराक्रम, चौथे भाव से पिता का सुख प्राप्त होगा। लेकिन एक सिंपल वे भी है। सिंपल वे ये है कि आपकी दशा आपके पिता के लिए कैसी है, उसके लिए क्या करना है। सूर्य से आपकी दशा मान लिया मंगल की है तो सूर्य से मंगल का एक्सिस देखिए, क्योंकि सूर्य पिता का कारक होता है। अगर वो एक्सिस दो बारह का या छह आठ का है तो वो पिता के लिए अच्छा नहीं। आपकी अंतर्दशा शुक्र की चल रही है तो सूर्य से शुक्र का एक्सिस देखिए, अगर वो छह आठ का या दो बारह का एक्सिस है तो वो अंतर्दशा आपके पिता के लिए अच्छी नहीं। तो ये भी एक चीज आप देख सकते हैं, इसको गोचर में भी चेक कर सकते हैं, जन्म कुंडली में भी चेक कर सकते हैं। आपके लिए कैसी है तो लग्नेश और अंतर्दशानाथ का एक्सिस देख लीजिए। अगर आपकी और दशानाथ जो आपके अंतर्दशा है जिसकी, उसका एक्सिस छह आठ का या दो बारह का है तो ठीक है, आप परेशान हैं। अगर छह आठ या दो बारह है तो आपको परेशानी है, आपके जीवन में संघर्ष है, आपके जीवन में कलह है, पीड़ा है, तो ये भी चेक कर लेना है। एक सूर्य चंद्र का एक्सिस देखना बहुत जरूरी है। जैसी कुंडली आपका है, आप सूर्य और चंद्र का एक्सिस देख कि कहीं सूर्य से चंद्रमा आठवें स्थान में या छठे स्थान में तो नहीं है, या इसके विपरीत चंद्रमा से सूर्य छठे या आठवें स्थान में तो नहीं है। अगर ऐसा है सूर्य से चंद्रमा छठे आठवें स्थान में, छठे स्थान में है या आठवें स्थान आपकी कुंडली में, और छह आठ का एक्सिस बन रहा है, तो निश्चित रूप से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम, मेडिकल प्रॉब्लम आपको होती है। तो ये टिप भी आपको ध्यान रखना। गोचर में क्या देखें, ये मैंने शायद पहले भी आपको बताया है, एक बार फिर मैं आपके सामने रिपीट करता हूँ कि लग्नेश की स्थिति आपको जरूर देखनी चाहिए। लगन का स्वामी कौन है और वो गोचर में कैसा है, गोचर में पीड़ित तो नहीं, दो या दो से अधिक ग्रहों से दृष्ट, पाप ग्रहों से दृष्ट हो, उनके साथ युद्ध हो, पीड़ित तो नहीं है, सूर्य से अस्त हो, वो एक बार चेक कर लेना जरूरी है। फिर जिस भाव के बारे में हम बात कर रहे हैं उस भाव को भी गोचर में चेक कर लेना चाहिए। वो तो एक ही बात हो गई, लगन के बारे में बात करें तो लग्नेश को देख लिया। अंतर्दशानाथ की स्थिति गोचर में जरूर देखनी चाहिए कि अंतर्दशा जिसकी चल रही है या प्रत्यंतर दशा जिसकी चल रही है, गोचर में उसका क्या हिसाब किताब है। गुरु व शनि का गोचर भी देख लेना चाहिए। गुरु आशीर्वाद का कारक है, शनि काल का कारक। गोचर देखने के लिए बताया था मैंने कि वैसे तो हर तरीके से गोचर देख सकते हैं, सभी ग्रहों से गोचर देखा जा सकता है, लेकिन चंद्रमा से भी प्रधानता है गोचर देखने की, तो चंद्रमा से भी देख सकते हैं। चंद्रमा से शनि का गोचर तीसरे, छठे, ग्यारहवें भाव में अच्छा होता है। गुरु का गोचर दूसरे, पांचवें, सातवें, नवे, ग्यारहवें भाव में अच्छा होता है, उससे भी देख सकते हैं। या आप लगन से गोचर भी देख सकते हैं। लगन से गोचर भी मैंने आपको पीछे स्लाइड्स में बताया। तो आशा करता हूँ ये पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। समझ में आए तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मोटिवेशन बढ़ता है। और इसके अलावा सूचना ये है कि नवंबर के महीने में हम लोग एडवांस astrology कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं। आप लोगों में से जो भी इंटरेस्टेड हो वो दिए गए टेलीफोन नंबर पर संपर्क करके अपना नामांकन करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री।